नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में आप देखने वाले दो शुगर stocks के बारे में। तो पहले स्टॉक का नाम है Shree Renuka Sugars Limited, price लगभग फोर्टी फोर रुपये के आसपास है। दूसरा स्टॉक है Ugar Sugar Works Limited, stock लगभग फिफ्टी टू रुपये के आसपास है। तो दोनों जो शुगर कंपनी है इनके लिए जो न्यूज़ है फर्स्ट जून 2022 से इफेक्ट स्टार्ट होगी। जो भी न्यूज़ है थोड़ी बहुत निगेटिव न्यूज़ है दोनों कंपनी के लिए या फिर दोनों फैक्ट्री के लिए, ऐसा बोल सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी न्यूज़ है देख लेते हैं, देख लेंगे पूरे डिटेल में। उससे पहले बिग Disclaimer, कोई भी स्टॉक लेते हैं तो खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए, क्योंकि खुद का जो स्टडी रहता है आप लोगों को स्टॉक मार्केट के जर्नी में बहुत आगे लेके जा सकता है। तो यहाँ पे अगर आपको कंपैरिजन करना है दोनों स्टॉक में से कौन सा अच्छा स्टॉक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो Shree Renuka Sugar है इसने अभी तक अपने शेयर होल्डर को सिर्फ एक बार यहाँ पे बोनस दिया है, तो डिविडेंड तो अभी तक इसने एक बार भी नहीं दिया। जो दूसरा स्टॉक है जैसे कि Ugar Sugar Works Limited, इसने दो बार यहाँ पे बोनस दिया है और लगभग चार से पाँच बार भी डिविडेंड दिया है। तो कंपैरिजन किया तो शुगर वर्क्स लिमिटेड अभी तक अपने शेयर होल्डर को बोनस और डिविडेंड दे रहे हैं। देखिए सिर्फ बोनस और डिविडेंड देखिए अगर आप स्टॉक ले रहे हैं तो कोई भी यहाँ पे खराब स्टॉक में अटक सकते हैं। आपको यहाँ पे देखना है कि स्टॉक यहाँ पे ईयर टू ईयर अच्छा परफॉर्मेंस कर पा रहा है कि नहीं, अच्छे रिटर्न देकर दे पा रहा है कि नहीं, तो वैसे देखिए आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो चलिए देख लेते हैं न्यूज़ क्या है आज के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे कि जो इंडियन गवर्नमेंट है इन्होंने जो शुगर एक्सपोर्ट होता है बाहर वहाँ पे लिमिटेशन लाए। लिमिटेशन लाने का कारण एक ही है, जैसे कि जो शुगर का प्रोडक्शन है इंडिया में बहुत ज़्यादा होता है। तो आप लोगों को पता रहेगा जो अभी फ़िलहाल जो भी कंट्री है इंडिया और पूरा वर्ल्ड यहाँ पे महंगाई से यहाँ पे लड़ रहे हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट चाहती है कि जो भी एक्सपोर्ट होता है शुगर ज़्यादा वो वहाँ पे कम हो जाए और इंडिया में इसका जो सप्लाई बढ़ जाए। अगर ऐसा होता है तो इंडिया में इसकी यहाँ पे सप्लाई बढ़ने के बाद क्या होगा, यहाँ पे उसके जो प्राइस रहेंगे शुगर के ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे, क्योंकि अगर सप्लाई बढ़ता है तो डिमांड कम होगी और जो भी प्राइस होगी शुगर को यहाँ पे कम हो जाएगी और जो इंडियन जो लोग हैं उनके लिए शुगर बहुत ही सस्ते प्राइस पे मिल जाएंगे, ऐसा गवर्नमेंट का कहना है। और इसके अलावा जो दूसरा रीज़न है जैसे कि जो स्वीटनर करके एक प्रोडक्ट रहता है शुगर इंडस्ट्री में, इसका जो एक्सपोर्ट बहुत ही ज़्यादा हो गया था, तो इसको भी कंट्रोल करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट अलग-अलग वे से यहाँ पे यहाँ लिमिटेशन लाने की कोशिश करे sugarfactory के जो एक्सपोर्ट के ऊपर। तो आगे भी न्यूज़ को पूरे डिटेल में देख सकते हैं क्या हो रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अगर आप कोई भी शुगर इंडस्ट्री यहाँ पे एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उनके लिए लिमिटेशन कब से चालू होने लगे, फर्स्ट जून 2022 से। मतलब सोच सकते हैं जो परसों से यहाँ पे जो भी है शुगर इंडस्ट्री के लिए एक्सपोर्ट करना है तो लिमिटेशन हो गया। देखिए पूरा बैन तो नहीं है, लेकिन अगर आपको एक्सपोर्ट करना है मतलब बाहर शुगर बेचना है इंडस्ट्री को, तो यहाँ पे सबसे पहले इनको कहाँ से यहाँ पे अप्रूवल लेना पड़ेगा देख सकते हैं। जो फूड मिनिस्ट्री रहता है, जो डिपार्टमेंट रहता है गवर्नमेंट का, तो उनका अप्रूवल बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा जो भी शुगर इंडस्ट्री है उनके लिए। देखिए गवर्नमेंट चाहते है कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे शुगर इंडिया में यहाँ पे उसका जो सप्लाई हो जाए और जो सप्लाई होने के बाद ऑटोमेटिकली जो भी प्राइसेस रहेंगे गिरने के बाद जो भी आम लोग हैं, जैसे कि जिनके पास सैलरी कम रहती है, फिर पैसा कम रहता है, उनको शुगर सस्ते प्राइस पे मिल जाए। इसकी वजह से इंडियन गवर्नमेंट अलग अलग वे से यहाँ पे जो भी आपने देखा रहेगा पिछले दो तीन हफ्ते से अलग अलग सेक्टर पे यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट है रिस्ट्रिक्शन ला रही है। जैसे कि स्टील सेक्टर में भी रिस्ट्रिक्शन लाया था। इसके अलावा जो वीट है, वीट मतलब जो गेहूँ रहता है, उस इंडस्ट्री के लिए भी उन्होंने लिमिटेशन लाए थे। तो अलग वे अलग वे से यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन ला के जो भी सप्लाई बढ़ाने की कोशिश करे इंडिया में। देखिए, देखा जाए तो जो भी शुगर stocks है Ugar Sugar Works Limited और जो है Shree Renuka Sugar Works Limited, देखिए बिजनेस तो अच्छा है, लेकिन एक ही प्रॉब्लम है, जो कंपनियां बहुत ही छोटी है, माइक्रो कैप या स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है, तो ऐसे जो कंपनियां रहती है बहुत ही रिस्की रहती है, क्योंकि करेक्शन आएगा तो स्टॉक में लोअर सर्किट चालू होता है और जिस दिन लोअर सर्किट चालू होगा आपको वहाँ से निकलना मुश्किल होता है। तो आपको क्या करना है, धीरे धीरे करके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। और जो दूसरी बात है इस सेक्टर की, जैसे कि जो इंडिया के मिनिस्टर है नितिन गडकरी जी, इन्होंने बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया था बीच में। उन्होंने बोला था कि अगर शुगर इंडस्ट्री को यहाँ पे बहुत अपना बिजनेस को एक्सपांड करना है तो उनको इथेनॉल यहाँ पे प्रोजेक्ट में उतरना पड़ेगा, क्योंकि उनका ये कहना था कि शुगर का प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा होता है तो उसको थोड़ा बहुत कम करके इथेनॉल में उतरना चाहिए। देखिए इथेनॉल मतलब क्या रहता है, जो आप लोगों को पता रहेगा फोर व्हीलर्स रहते हैं, जैसे कि डीजल और पेट्रोल पे चलते हैं, अगर उसको थोड़ा बहुत कम करके एक दूसरा फ्यूल रहता है इथेनॉल करके, तो वहाँ पे अगर कोई फोर व्हीलर्स कार में यूज़ किया जाता है तो यहाँ पे इसका एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। अगर ऐसे प्रोजेक्ट मार्केट में आते हैं तो इंडियन गवर्नमेंट उनको हेल्प करने के लिए तैयार है, उस ऐसा नितिन गडकरी ने कहा था। तो आगे जाके अगर इथेनॉल में कोई भी यहाँ पे sugarfactory या फिर जो भी शुगर stocks के कंपनी है उतर जाते तो स्टॉक में बहुत बड़ी रैली आ सकती है आने वाले समय में। देखिए आगे तो फ्यूचर में होगा नहीं होगा किसी को कुछ नहीं पता, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपके रिस्क टेकिंग एबिलिटी के साथ में इसमें थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और क्वार्टर टू क्वार्टर आपको रिजल्ट चेक करना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है छोटे स्टॉक में। ये तो था आज का breaking news. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।